हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और उम्मीद करता हूं आप सब लोग बढ़िया होंगे एंड I wish बढ़िया ही रहना। सो दोस्तों, आज की जो वीडियो हम बनाने वाले हैं वो एक एक क्या लैपटॉप के ऊपर ही बनाने वाले हैं यार, ठीक है। तो ये है, आप सभी को पता है, Asus F TUF 15 TUF series का लैपटॉप है, ठीक है। तो इस लैपटॉप को यूज़ करते हुए मेरे को भाई एक साल हो गया करेक्ट। तो मैंने सोचा आज इस वीडियो को इस पर्पस से बनाया जाए कि आपको इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड पर ये लैपटॉप परचेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर कोई बंदा जब लैपटॉप परचेस करना है तो अपना एक बजट डिसाइड करता है, मेरा इतना बजट है तो मुझे कंसीडर करना चाहिए कि नहीं। मेरे से भी एक गलती हुई है, मैं आपको सच्ची बता रहा हूँ, तो मैं नहीं चाहता जो गलती मैंने करी वो और लोग भी करें, ठीक है। तो ज़्यादा समय बर्बाद कर, ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो, तो मैं इसमें कुछ अच्छी और बुरी चीज़ बताऊंगा और बुरी चीज़ों में ही मालूम चल जाएगा आपको कि लैपटॉप आपके लायक है भी कि नहीं, ठीक है। तो भाई अच्छी चीज़ों की चीज़ों की स्टार्ट करते हैं, वो ये है कि सबसे पहले इसके लुक्स। तो भाई ये दिखने में भाई जो इसकी जो लुक्स है ना, जो बनावट है, वाकई में बहुत बढ़िया लगती है। हर कोई बंदा मतलब एक बार इसको देखेगा तो मन कर ही जाएगा भाई इसको पिक कर लें, क्योंकि पूरा जो मतलब आर जी बी के तड़के जिस तरीके से बनावट है बहुत बढ़िया। लुक्स में आपको दिखाऊंगा नहीं, आपने ऑलरेडी देख रखी होगी इसकी लुक्स कैसी है कैसी नहीं है। तो नो डाउट इसकी लुक्स बहुत अच्छी है। दूसरा इसका लेने का जो पर्पज़ है, जो इसमें अच्छी बात दूसरी वो ये है आर जी बी। इसमें आपको आर जी बी मिलेगी, सिंगल जोन आर जी बी मिलेगी, देख सकते हैं पूरा चमकता दमकता है। और एफ एन और इसको दबा के आप मतलब इसकी आर जी बी को मतलब चेंज कर सकते हो, जैसे अभी ये चेंज हो गई, ठीक है। तो आप इस तरीके से आर जी बी इसकी चेंज कर सकते हो और इसका जो सॉफ्टवेयर है आर्मरी क्रेट, इसमें भी जाके आप यहाँ चेंज कर सकते हो, जैसे कि मैं अभी चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें चार तरीके की डिफरेंट लाइटनिंग है, तो आप इसमें लाइटनिंग चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये बात तो रहेगी आर जी बी की, जो कि बहुत बढ़िया है भाई साहब, ठीक है। दूसरा इसकी जो अच्छी बात यह है वो ये है कि आपको इसमें एक डेडिकेटेड आर्मरी क्रेट सॉफ्टवेयर मिलता है एसुस की साइड से, जिसमें आप अपने लैपटॉप की पावर को चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। मतलब पावर को क्या इस तरीके से एक डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर देना ना, मतलब एक अलग ही बात होती है, बढ़िया सा लगता है कि आपका लैपटॉप लगता है कि हाँ भाई ये गेमिंग लैपटॉप है और एक अलग से चीज़ दी गई है। तो जैसे इसमें दिख रहा है Windows mode, silent mode, performance mode, turbo mode. Turbo mode पे पागल हो जाता है, ये आप सभी को पता है, टर्बो मोड नाम से ही टर्बो है। अच्छी खासी मतलब इसमें फैन वैन अपने पूरे मूड में चलते हैं और मतलब पूरी परफॉर्मेंस शो करता है भाई साहब ये टर्बो मोड, आप देख सकते होंगे, ठीक है। तो मेरे को एक ये चीज़ अच्छी लगी। दूसरा मेरे को इसमें अच्छी चीज़ ये लगी कि भाई ये बजट कॉम्पैक्ट में आता है। इसका जो बजट है वो लगभग पचपन, अब तो शायद मुझे नहीं पता कितने में आ रहा होगा, शायद पचास से लेके पचपन में आ रहा होगा। मैंने तो ये फोर्टी फोर थाउजेंड में ख़रीदा था दोस्तों, इसीलिए ये बहुत बढ़िया है, ठीक है, है ना। तो चवालीस हज़ार में मैंने लैपटॉप खरीदा था, तो उस प्राइस पॉइंट पे मुझे ही मिला। तो बजट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बढ़िया लैपटॉप है, एक एंट्री लेवल का गेमिंग लैपटॉप आपको प्रोवाइड करता है। अगर कोई बंदा ज़्यादा तगड़ा game नहीं खेलना चाहता, एक नॉर्मल खेलना चाहता है, तो उसके लिए लैपटॉप बहुत अच्छा खासा है, ठीक है। अगली बात जो ये इस लैपटॉप को लेने में मजबूर करेगी वो ये है कि इसमें आपको 144 हर्ट्ज की डिस्प्ले मिलेगी। अभी आपको माउस दिख रहा होगा इस वीडियो में और देखो कितना स्मूथ घूम रहा है और इस टाइम पर ये 144 हर्ट्ज है। एंड ट्रस्ट मी इसका 144 हर्ट्ज, इसका क्या है जनरली 144 हर्ट्ज की जो डिस्प्ले होती है काफ़ी रेस्पॉन्सिव होती है, जो कि बहुत ही बढ़िया। और डिस्प्ले ना, मैं आपको एक बात और बता दूं, सत्तर अस्सी हज़ार के लैपटॉप में भी आपको सेम डिस्प्ले मिलेगी, जो 65% S R G B, forty five percent N T S C कुछ ऐसे करके इतना ही, और ढाई सौ नेट्स की ब्राइटनेस के साथ डिस्प्ले की क्वालिटी आपको सेम मिलेगी टेन एट्टी पी पैनल के साथ, ठीक है। तो डिस्प्ले के मामले में और हर्ट्स के मामले में लैपटॉप लेने लायक है, कोई दिक्कत नहीं है। थर्मल, अगली बात करूं थर्मल की, तो ये लैपटॉप ज़्यादा हीट नहीं होता है। मैंने इसमें डिफरेंट तरीके के game खेले, I know मैं आपको अभी दिखा नहीं पाऊंगा, पर ट्रस्ट मी, मतलब मैं कोई झूठी खबर नहीं दे रहा। मैंने इसमें जी टी ए खेला हुआ है और पेबैक खेला हुआ है और क्या बोलते हैं मुरली भैया खेले हुए अपने स्पाइडरमैन वाले, वेनम टेक की भाषा में बोलूँ तो, ठीक है। और भी और फार क्राई खेला हुआ है। तो इसके जो थर्मल जो रहे ना, ट्रस्ट मी दोस्तों मैं आपको बताऊं, इसके थर्मल जो हमेशा रहे पचानवे, छियानवे, सत्तानवे, मैक्स अट्ठानवे भी नहीं देखे मैंने, सत्तानवे डिग्री तक मैंने इसके थर्मल देखे। और मैं तो मथुरा में रहता हूँ, तो मथुरा में भी भाई खूब लेवल की गर्मी पड़ती है, जून जुलाई अगस्त में मैंने यहाँ खेला हूँ बिना एसी के, ठीक है। तो थर्मल के मामले में आप चिंता मत करो, थर्मल इसके बहुत ही बढ़िया है, जिसमें कि कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली, ठीक है। बात होगी थर्मल की। अगली बात है स्पीकर। मुझे इस लैपटॉप के भाई स्पीकर वाकई में बहुत अच्छे लगे यार, ट्रस्ट मी। अगर हालांकि डाउन फायरिंग दो दो वॉट के स्पीकर है, लेकिन इनके जो स्पीकर की क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। मैं आपको एक गाना सुना दूं, आ, गाना कहाँ गया, हाँ भाई गाना मैं आपको ये सुना दूं, देखो गाना तो क्या नहीं है पर हाँ, और आप आवाज़ सुन ही सकते हो कि मतलब मतलब इसकी जो साउंड है ना बिल्कुल क्रिस्प साउंड है, मतलब इसमें अच्छा खासा बेस भी आपको फील होता है। और इसके लिए आपको डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर मिलता है जो D T S X ultra के साथ आता है। आप इसमें अपने हिसाब से ये चेंज कर सकते हो, custom mode, shooter, R P G, strategy, music वाला मोड चाहिए, वॉइस चाहिए, ऑटोमेटिक रख लो। तो इसके अंदर जैसे आर्मरी क्रेट एक डेडिकेटेड परफॉर्मेंस ओरिएंटेड सॉफ्टवेयर डाल के दिया है ना, उसी तरीके का आपको इसमें ये स्पीकर के लिए दे दिया गया। आप अपने हिसाब से स्पीकर की जो आवाज़ है उसको चेंज कर सकते हो और इक्वलाइजर भी दे रखा है। तो ये एक सबसे इसमें मेरे को अच्छी बात लगी स्पीकर पॉइंट ऑफ व्यू से, इसके स्पीकर अच्छे हैं नो डाउट, इसके स्पीकर भी बहुत बढ़िया हैं, ठीक है। तो एक स्पीकर की बात होगी। तो मुझे इस लैपटॉप है ना ये सारी चीजें इसके अंदर बहुत अच्छी लगी। अब आपके पॉइंट ऑफ मतलब आपके ऊपर है, आपको इनमें से कौन सी चीज आपके ज्यादा काम की हो सकती है, ठीक है। तो ये तो हो गई अच्छी बात। अब बात करते हैं भाई साहब बुरी बात जो मुझे अच्छी नहीं लगी, और इन्हीं बुरी बातों के ऊपर पता चल जाएगा आपको ये लैपटॉप, आप जिस टाइप के बंदे हैं आपको ये लैपटॉप लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए इस पॉइंट ऑफ टाइम पर, ठीक है। तो सबसे पहले बात करता हूँ इसके प्रोसेसर की। भाई ये आई फाइव टेंथ जनरेशन दस दो सौ एच लेवल के प्रोसेसर के साथ आता है। एच लेवल का लगा हुआ है प्रोसेसर, लेकिन इसकी जो सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री की जो रेटिंग आती है इसमें हिसाब से चार भी नहीं पहुंचती, चार के आजू बाजू से कम रहती है। तो इसका जो प्रोसेसर है वो एक मतलब एक एवरेज बोलेंगे दोस्तों, मतलब प्रोसेसर डेफिनेट है यार, आई फाइव दसवां जनरेशन यार कहाँ इतना बढ़िया होगा। तो इसका प्रोसेसर कमजोर है, ये बात अपने कान में डाल लो। अच्छा प्रोसेसर नहीं है, अच्छा का मतलब ज़्यादा बढ़िया नहीं है। हाँ, अगर आपका यूजेज नॉर्मल है और आपको ज़्यादा आगे भी तीन चार साल तक आपका यूजेज जो है वो नॉर्मल ही रहने वाला है, तो आपको ये प्रोसेसर कोई मतलब प्रोसेसर कोई दिक्कत नहीं खड़ी करेगा, चलता रहेगा, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। लेकिन जहां आप अपने काम आपने हैवी करने स्टार्ट कर दिए तो वो कौन से हैवी काम होंगे वो भी बताऊंगा, तो वहां ही आपको प्रोसेसर स्लो लगेगा। तो प्रोसेसर इसका मतलब डाउन वाले मामले में, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। अगला है इसका जीपीयू। जीपीयू को मैं इसलिए कंसीडर कर रहा हूं, वो भी बताऊंगा क्यों कंसीडर कर रहा हूं। 2023 में अगर कोई बंदा लैपटॉप ले रहा है तो इस कम से कम यार मतलब अगर मतलब अगर आपका बजट है, मतलब आप अफोर्ड कर सकते हैं, तो भाई कम से कम 2050 तो ले ही ले, एटलीस्ट 2050 ले ले। 1650 ले सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा एंट्री वाला मामला चला गया। लेकिन अगर किसी के पास बजट है तो वो 2050 या 3050 से शुरुआत करे 1615 के अलावा। क्यों क्यों करे वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है, <laughs> बताऊंगा जरूर, ठीक है। अगला है इसकी रैम। इसमें की जो रैम है वो 2933 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है। मैं आपको एक बार दिखा दूं, इसमें आपको जो रैम मिलेगी 2933 मेगाहर्ट्ज़ की इसमें आपको रैम मिलेगी, ठीक है। ये दिख रहा होगा आपको, मैं एक बार दिखा दूं आपको। ये इसमें ये 2933 मेगाहर्ट्ज़ की इसके अंदर रैम मिलेगी, जो कि मतलब रैम के मामले में भी मेरे को इतना ज़्यादा कुछ ठीक मतलब ठीक है, चलो यार रैम को तो मैं कैसे भी करके झेल लेंगे यार, रैम का तो इतना वो नहीं है, बट हाँ बत्तीस सौ होती तो वो ज़्यादा मतलब बढ़िया रहता, ठीक है। मैंने ये एक बात और ध्यान रखना, ये आठ जी बी के साथ आता है, मैंने इसमें सोलह जी बी मतलब आठ जी बी एक्स्ट्रा करवा रखी है, तो इसके अंदर टोटल सोलह जी बी रैम है, ठीक है। तो इसके अंदर रैम भी मतलब उनतीस सौ तैंतीस मेगाहर्ट्ज़ की रैम है, जो कि ठीक ठाक है यार, मतलब ज़्यादा अच्छी नहीं है, ठीक है। अगली बात जो इसमें मेरे को कमी लगी S S D. S S D की रीड राइट स्पीड ज़्यादा अच्छी नहीं है। मैंने जो देखी थी, मैंने अभी चला नहीं, मतलब अभी मैं जस्ट ऐसी वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, तो अभी मैंने टेस्ट नहीं किया, बट मैंने पहले टेस्ट किया तो उनका रिजल्ट मैं बता दे रहा हूँ आपको। तो उसमें जो रिजल्ट जो आया था इसका तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार करीब आया था, जो कि ठीक ठाक है, मतलब ठीक ठाक है, इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। तो रैम की जो सॉरी जो एस एस डी की जो मतलब रीड राइट स्पीड है वो भी एवरेज है, ठीक है। अब मुद्दा ये आता है कि क्या आपको ये लैपटॉप अब लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए।
इसका आंसर ये है दोस्तों, आपके यूसेज के ऊपर है। अगर आपका यूसेज नॉर्मल है, जस्ट आपको नॉर्मल वीडियो चलानी है, यूट्यूब पे वीडियो चलानी है, अपने मतलब अगर आप स्टूडेंट हो तो अपने नॉर्मल हिसाब से कोडिंग वोडिंग के हिसाब से करना है, झेल लेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ट्रस्ट मी, कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपके लैपटॉप चला देगा। लेकिन अब जैसे मैं कभी मैं यूट्यूब की वीडियो बनाता हूँ तो मेरे को रेंडरिंग की ज़रूरत पड़ती है, एडिटिंग की ज़रूरत पड़ती है, तो दोस्तों वहाँ ये लैपटॉप पीछे हो जा रहा है, साफ सिंपल सी बात है। मैं game भी खेलता हूँ तो वहाँ मेरे को इसका जीपीयू भी कमज़ोर लगता है और मेरे को इसका प्रोसेसर भी कमज़ोर लगता है, game खेलते के समय भी। और जब मैं इसकी वीडियो एडिटिंग करता हूँ, जब रेंडरिंग होती है तो भाई टाइम लगता है इसमें अच्छा खासा। तो अपने अगर आपका बजट ही इतना है, भाई मेरा तो बजट, बजट ही इतना है, सस्ते मध्य में काम चलाना है तो तो कोई दिक्कत ही नहीं। अगर आपका बजट ज़्यादा है, ज़्यादा होके सो के भी अगर आपने ये लैपटॉप लिया तो आपने गड़बड़ कर दिया। अगर आपका यूसेज, अगर आप यूट्यूबर हो या थोड़ा सा यूट्यूबर क्या मतलब आपको एडिटिंग वाले अडोबी टाइप के से सॉफ्टवेयर चलाने होते हैं, अगर आपका यूसेज हैवी है तो आप इस लैपटॉप को कंसीडर मत करना। मैं साफ बता रहा हूँ, इस लैपटॉप को मत लेना, क्योंकि इसमें आपको रैम भी अच्छी नहीं मिलती, इसमें आपको प्रोसेसर भी अच्छा नहीं मिलता, इसमें आपको जीपीयू भी अच्छा नहीं मिलता। ध्यान रखना दोस्तों, रेंडरिंग में जीपीयू भी हेल्प करता है। पहले होता था कि पहले मुझे पहले की पता नहीं, शायद पहले ये होता था अगर हम कोई वीडियो एडिट करते तो उसमें केवल सीपीयू ही अपना जोर लगा रहा है, सीपीयू ही रेंडर कर रहा है। लेकिन आज के टाइम पे थोड़ा सा टेक अलग ही जमाना लेकर चल रहा है, तो उसमें जीपीयू भी हेल्प करता है। मैं जब इसमें वीडियो एडिट करता हूँ तो सीपीयू भी जोर लगा रहा है और जीपीयू भी अपना 80% तक जोर लगा रहा है। यहीं इसकी जगह जीपीयू की जगह 1650 की जगह 3050 होता और मतलब यहाँ बेटर होता या जो भी मतलब अच्छा ही क्वालिटी का होता तो वो और अच्छी वीडियो रेंडरिंग हो सकती थी, ठीक है। तो उन लोगों के लिए लैपटॉप नहीं है जो लोग बंदा अपना मतलब थोड़ा अच्छे लेवल की एडिटिंग या अडोबी इस टाइप के सॉफ्टवेयर चलाना चाहते हैं, तो वो इस लैपटॉप को कतई ना लें, अपना बजट बढ़ाएं और बजट बढ़ाने के बाद ही अपने को डिसाइड करें। मिनिमम प्रोसेसर तो आज के टाइम पे दोस्तों आई फाइव ट्वेल्थ जनरेशन तो होना ही चाहिए, मिनिमम बता रहा हूँ, i five twelfth generation H level का प्रोसेसर होना चाहिए और मतलब minimum two zero five zero ए मतलब एस उसमें आपको मिल जाएगा, डेफिनेट है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो जो कंफ्यूजन से भरी है, आपको ये वीडियो कहीं ना कहीं हेल्पफुल जरूर रही होगी। मैं नहीं चाहता कि कोई ना कोई बंदा मतलब गलत परचेजिंग कर ले। इसके लुक्स को देखते हुए, इसका लुक्स अच्छे हैं तो बंदे ना मतलब इतनी नॉलेज कोई कोई नहीं रख पाता और लोग उठा लेते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना है, थोड़ा सा माइंडफुल रहें, कोई भी चीज़ को परचेस करें, यूट्यूब पर हज़ार वीडियो देखें, पैसा बहुत मुश्किल से कमाया जाता है, तभी जाके उस प्रोडक्ट में अपना पैसा इन्वेस्ट करें, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही हो तो दोस्तों प्लीज़ इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे सपोर्ट करें। धन्यवाद।